अगर हम लोग लास्ट लेक्चर की बात करें तो वहाँ पर अभी तक हम लोगों ने ब्रेकिंग के बारे में सीखा, मोर्टरिंग सीखा था और मैंने आपको बताया था कि ब्रेकिंग और जनरेशन में काफी हद तक similarity हैं, उनका technical analysis कर चुके हैं और physical significance भी जान चुके हैं, इसके बाद मैंने आपको एक बहुती golden rule बताया था कि कभी भी अगर आपको ब्रेकिंग बता करनी हो तो आपको simply electromagnetic torque और omega का relation देखना है, अगर वो opposite हैं तो वहाँ ब्रेकिंग हो रही होगी, और supportive है तो वहाँ पर motoring हो रही होगी, finally just last lecture में मैंने discuss करा था four court operation, आप सब लोगों ने देखा होगा, और उसके अंदर हमने बहुती simple तरीके चीज़ी सीखी थी कि कहाँ पर forward motoring होगी, कैसे forward breaking होगी, reverse motoring और reverse breaking, यह सारे concept हमने last lecture में उने discuss करे थे, now अब इस lecture के अंदर एक बहुती interesting चीज़ बताने वाला हूँ, यानि कि यह सारी चीज़े जो मैंने अभी तक बताई हैं, यह आपको अगर समझ में आ गई होगी होगी, यह उसका advance case है, यानि कि अभी तक जितना भी हमने सीखा था, यह उसका एक थोड़ा सा advance case है, mix case है, इ अगर हम बात करते हैं forward motoring की, forward motoring से अगर मैं अपना operation को forward braking की तरफ ले जाना चाहूं, तो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ऐसा करने के लिए मुझे torque को shift करना पड़ेगा, यानि कि देखो बड़े ध्यान से देखना, सब कुछ वैसा ही है, हमने क्या करना ह प्लस T से माइनस T की तरफ shift करना है, यानि कि अगर मैं omega को fix रखता हूं और electro man की torque की direction change कर देता हूं, तो वहाँ पे हमे forward motoring से हम लोग किदर चले जाएंगे, forward braking की तरफ, ठीक है, समझ में आगया होगा, इसी तरीके से अगर मैं third or fourth coordinate को देखता हूं, अगर मैं reverse motoring से, बहुत ही important rule है, कि आपको electromagnetic torque की direction को reverse करना पड़ेगा, keeping the direction of angular velocity same, यानि कि angular velocity को अगर सेम रखते हैं, तब उस particular case के अंदर, ठीक है, clear हो गए यहाँ यहाँ तक हमने लगबग सीखा था, यह मैंने एक insight आपको बता दिया, एक और चीज़ मैंने आपको बताई थी, इसको अच् four quad operation बहुत अच्छे से बताया था, पर एक चीज़ अगर आपने और ध्यान दियो, इन चारोई cases के अंदर, जितने भी cases हमने four quad operation पढ़े हिया, जो lift की तरह बताया है, इन सब के अंदर मैंने single mode of operation बताया था, यहाँ पे single mode का क्या मतलब हुआ, single mode का मतलब किसी भी mode में, या पिर केवल breaking कर रहा है, यानि कि अगर lift के example से देखूँ तो मैंने बताया था, हम ground floor से fifth floor पे जा रहे हैं, तो उस mode मैंने बताया था, motoring हो रही थी, इसी तरीके से जब हम उपर से नीचे उतर रहे थे, fifth floor से ground floor पे जा रहे थे, तो breaking हो रही थी, simple mode हमने बताया थे, हमने single mode of operation के बारे में चर्चा करी थी, या तो उस पूरे mode के अंदर machine आपकी breaking परफॉर्म कर रही थी, या उस पूरे mode के अंदर machine आपकी motoring परफॉर्म कर रही थी, ये चीज़ हमने सीखी थी, ना एक बहुती interesting case, आज मैं आपको सिखाता हूँ, same machine है हमारे पास, same lift है जो हम लोग ल वो in the direction of lift होगा, तो TL हमने in the direction of lift बना दिया, या अगींस the direction of motion of counterweight, clear होगे यह आपे, तो TL हमने lift की तरफ बनाए क्योंकि lift भरी हुई है, ठीक, अब अगर मान लेते हम ground floor पे हैं और हम lift के अंदर आके बैठ गये, अब हमने lift के अंदर button दबाया 5th floor का, तो lift उपर जाना शु वो इस तरीके से direction उसकी आजाएगी, यानि कि हम कह सकते हैं इस पूरे procedure को देखके, आप यहाँ पे देख सकते हो, omega और T same direction में हैं, तो आप तुरंती नीचे कह लिख सकते हो, this is motoring, यहाँ पे क्या हो रहा है, motoring हो रही है, clear हो कि बहुत ही simple operation था, यह हमने 4 quad में discuss करा था, पर एक बड़ा important change आजाता है, now मान लेते हैं हमारी same lift है, हमने ground floor पे थे, और ground floor बटन दबाया 5th floor का, पर जैसे ही तुम 5th floor के पास पहुचोगे, तो आपकी जब machine 5th floor के पास पहुचने बाली होगी, तो उसे lift को रोकना भी तो पड़ेगा, मास बंज में आ रही है, तो उस होती रहेगी, तो तुम 5th को उपर चले जाओगे, 5th floor पार कर जाओगे, तो हमें क्या होता है, जैसी हमारा floor आने वाला होता है, तो lift को क्या करना है, ब्रेक लगाने होते हैं, क्योंकि तब ही तो lift आपको 5th floor पर रोकेगी, तो ऐसे case में तुम्हें motoring की condition में, यानि कि same conditions है और वहाँ ब्रेक सप्लाइ करने है, तो ऐसे particular case के अंदर हमें motoring से तुरंती breaking की तरफ shift करना पड़ेगा, यानि कि motoring से हमें breaking कैसे आएगी, electromanically torque वो चीज़ प्रोवाइड करता है, ब्रेक लगाता है, तो इस particular mode को हम कहेंगे breaking, तो same mode के अंदर, यानि कि same motoring हो रही थी, ज प्रेक सप्लाइ करने पड़ेंगे, तो इस तरीके के mode of operation, यानि कि जिसमें motoring हो रही थी, और उसके बाद तुरंती उसके अंदर, सब कुछ वैसा ही है, बस break apply करने होंगे, motoring के अंदर, जब आप break apply करते हो, this is what we call mixed mode operation, clear हो गया बास समझ में आ रही है, तो ये चीज़ बि लेकिंगा case बनाए, ये किसी भी 4-quart operation जो आपने पड़े, उसमें ये case lie नहीं करता है, clear हो गया, यानि कि ऐसा कोई भी case आपको 4-quart operation में देखने को नहीं मिलेगा, समझ मारी बात, जिसमें electro-manual torque और load torque, same direction में हो जाए, तो IOBGs clear हो रही होगी, तो क्या दिक्कादी, क्या इंतर है इसमें, यानि कि देखो पुरानी जो भी case थे 4-quart operation के, उन सारे ही cases के अंदर हम लोग क्या कर रहे थे, या तो हम लोग motoring कर रहे थे, या तो हम केवल इतना देख रहे थे कि ground से 5th floor पे जा रहे हैं, या 5th floor से नीचे उतर रहे थे, हमने ये तो सोचा ही नहीं, या आपको जल्दी books में नहीं मिलेगा, इसकी बात की जाती ही, पर जल्दी ये किसी book में दे नहीं रखा होता है, clear हो रहे हैं यहाँ पे, तो ये हम कहेंगे, mixed mode operation होगा, यानि कि हम लोग ऐसा case, जिसमें motoring हो रही थी, और एकदम से आपने breaking कर ली, यानि कि अभी जो पूरे प एकदम से breaking पर shift होते हो, this is what you call mixed mode operation, समझ में रहा है, तो ये जो mixed mode operation है, बिल्कुल ऐसा ही होता है, इसी तरीके से काम करता है, इसी लिए, जैसे कि for example, अगर आप बाइक चला रहे हो, ठीक है, और आपने बाइक चला रहे हो, high speed पर बाइक चल रही है, आपकी motoring हो रही है उस जो इसको oppose कर रहा था, वो अब क्या होगा, load torque को support करने लगा इस तरीके से, तो break apply करते हैं हम लोग, तो break जो होते हैं, वो friction की direction में काम करने लगते हैं, clear हो गया है यहाँ पर, तो this is the concept of mixed mode operation, आयो समझ में आगया होगा, ठीक है, तो एक बड़ी important चीज, यानि कि एक जो खा अगर motoring से breaking की तरफ shift होना है, यानि कि कभी भी motoring का अगर operation आपको breaking की तरफ ले जाना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको electromagnetic torque की direction को reverse करना पड़ेगा, सबसे important चीज यह है, यानि कि जब भी आपको motoring से operation को, motoring के operation को breaking में shift करना है, तो आपको क्या करना पड़ेग इलेक्ट्रो मेगनेटिक टॉर्क यानि की टी यह कौन सा यह है तुमारे टी तो आपको टी की डिरेक्शन को रिवर्स करना पड़ेगा यह इंपॉर्टेंट वर्ट्स है ठीक है तो चाहे सिंगल मोड में करो चाहे मल्टी मोड या मिक्स मोड ऑपरेशन में जब भी आप क्या होगा इंपॉर्टेंट चीज एक नोट करने वाली बात क्या है वो दियान रखना कि मैंटेनिंग डिरेक्शन आफ एंगल व्लॉस्टी यानि कि एंगल व्लॉस्टी सेम रहनी चाहिए बड़ा इंपॉर्टेंट यानि कि जब भी आप इलेक्ट्रो में टॉर्क की डिर आपको समझमे संवाए होगा और अब ऐसा करने की क्या ऐसे करने की तीन तरीके हैं पहला ररीकिँ इससके बाद अगले लेक्ट्र आएग instal अंपर बहुत डिटेयल बैतों और separately excited DC machine basically मैं dynamic breaking बताऊँगा और उसमें हम लोग separately shunt and series इन तीनों machine को चर्चा करेंगे आयोग भी लेक्टर सब्सक्राइगा इस lecture को बनाने का main मक्सद था कि आपको एक ऐसे operation की तरह बता सकूँ कि एक single mode के अलावा mixed mode भी होता है बहुत दों मनमी doubt already होगा कि जब lift हमें लेके zero से fifth floor पे जाएगी तो वहाँ पे तो उसे रुखना पड़ेगा ना और वो वहाँ पे breaking करनी पड़ेगी तो ये तो four quad operation में ऐसा कोई भी case नहीं है आपको समझ में आ गया होगा आपने अमना कीमदी समय दिया उसके लिए धन्यवाद और आने वाले lecture के अंदर हम लोग breaking के और detail concept सीखेंगे